नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम राजीव है और आप देख रहे हो Filmi Opinion. तो अब हम आपके लिए रिव्यू करेंगे zee5 की नई ओरिजिनल फिल्म लॉस्ट की, जिसके मुख्य किरदार जो प्ले कर रहे हैं वो है yamigautam. तो कैसा रहा ये पर्टिकुलर ओरिजिनल फिल्म, डिटेल्स में बात करेंगे इस वीडियो के अंदर में। रिक्वेस्ट एक ही है, वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देखिएगा। कुछ भी अगर पसंद आता है तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। देखिए, अनिरुद्ध रॉय चौधरी जो काफ़ी जाने माने एक डायरेक्टर है, इससे पहले पिंक जैसे फिल्म जो वो है क्रिटिकली एक्लेम्ड फिल्म वो बना चुके हैं। तो इस फिल्म की जो खासियत है कि इस फिल्म में भी जो कहानी दिखाई गई है वो बेस्ड आउट ऑफ कोलकाता है, लेकिन इसका जो मतलब जो बयान करने की जो तरीका है, जिस तरीके से कहानी को नैरेट किया गया है, वो बहुत ही शटल तरीके से इसको दिखाया गया है। हालांकि ये एक मिस्ट्री थ्रिलर है, आप बोल सकते हो कि एक बंदा जो है अचानक से वो मिसिंग हो जाता है, तो उसके पीछे का राज क्या है, तो वो क्राइम इन्वेस्टिगेशन सारी चीज़ है, लेकिन इसको आप थ्रिलर उस तरीके से नहीं बोल पाओगे क्योंकि ये एक बहुत ही सोशल रिलेवेंट इशू मुद्दे के ऊपर टिका हुआ है और उसको बहुत ही शटल तरीके से दिखाया भी गया है। तो यही खासियत है इस पर्टिकुलर फिल्म की। दोस्तों, कहानी जो है वो शुरू होती है कोलकाता से। एक लड़का है जो नुक्कड़ नाटक करता है, जो पॉलिटिक्स के अगेंस्ट में, पुलिस के अगेंस्ट में, या फिर बोल सकते हो जो निम्न वर्गीय जो लोग हैं वो पिछड़े पिछड़े लोगों के साथ जो अन्याय अत्याचार होता है उसके अगेंस्ट में बहुत जगह में जाके प्रोटेस्ट दिखाता है। वो लड़का जो है सडनली अपने गर्लफ्रेंड के साथ मिलने के बाद नेक्स्ट डे सुबह जो है वो मिसिंग हो जाती है। अब उसके परिवार के ऊपर बहुत तरीके का प्रेशर आता है, उसको एक आप बोल सकते हो एक्टिविस्ट ऑर्गेनाइजेशन है, उसके साथ उसका नाम जो है उसको जोड़ दिया जाता है और उसके बाद जो है उसके फैमिली के ऊपर टॉर्चर स्टार्ट होता है। तो इससे जो है मतलब ये सिचुएशन से लड़ने के लिए सिर्फ वो मतलब वो फैमिली और वो लड़का जो है उसके साथ एक ही जो है मतलब एक लड़की जो है वो खड़ी होती है, वो है एक रिपोर्टर, एक आप बोल सकते हो न्यूज़ डिजिटल न्यूज़ चैनल की एक रिपोर्टर। और वो रिपोर्टर जो है वो बेसिकली इस पूरा कहानी को इन्वेस्टिगेट कर रही है और अपना नज़रिए से वो चीज़ को देख रही है। दोस्तों, जो पॉजिटिव लगा मुझे, देखिए आप, आप हो सकते हैं आप पॉलिटिशियंस हो या फिर आप पुलिस हो या फिर मान लीजिए आप कोई ऐसी एक्टिविस्ट ऑर्गेनाइजेशन का कोई भी हो, जो भी है ना, सब कोई आपको अपने फ़ायदे के हिसाब से आपको इस्तेमाल करते हैं। अब आप इस्तेमाल होना चाहते हो नहीं चाहते हो वो आपके ऊपर है, लेकिन सब कोई कोशिश तो आपको करता है। ये कहानी जो है ना, ये इस सच के ऊपर आधारित है, जहाँ पे ये जो लड़का है, इस लड़के को हर कोई अपने फ़ायदे के लिए यूज़ कर रहा है। आखिर में ये लड़का क्या अपना फ़ायदा समझता है जो आज के जनरेशन को समझना चाहिए, या येस और नो, वही बेसिकली कहानी का जो है नींव आप बोल सकते हो वो ये इसी के ऊपर टिका हुआ है। अब दोस्तों और भी पॉजिटिव बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे इस पर्टिकुलर कहानी में जो आ, मतलब जिसने भी जितने भी किरदार है, आप जानते हो कि Tushar Pandey बेसिकली वो लॉस्ट जो लड़का है उसका किरदार प्ले कर रहे हैं, और साथ ही में yamigautam जो है ये आ, जो जर्नलिस्ट का किरदार जो है वो प्ले कर रही है। राहुल खन्ना जो है वो बेसिकली यहाँ पे पॉलिटिशियन का किरदार प्ले कर रहे हैं, और साथ ही में Pankaj Kapoor बहुत ही इंपॉर्टेंट एक किरदार नानू का किरदार जो है वो प्ले कर रहे हैं। तो यही चार किरदार मेनली इस कहानी के अंदर में है और बहुत ही बढ़िया परफॉर्मेंस चारों ने ही दिया है। अब बात करते हैं Pankaj Kapoor को, तो जो जो मैंने पहले फर्स्ट टाइम मैंने उनका कैरेक्टर देखा तो मुझे लगा कि यार ये क्या है, Pankaj Kapoor जैसे एक्टर क्यों इस किरदार में कास्ट किए गए हैं, तो वो क्या करेंगे इसमें, सिर्फ नानू का किरदार है जो खाना बना के दे रहे हैं, चाय बना के दे रहे हैं yamigautam को, तो क्या फ़ायदा है। लेकिन the way this character has been written, सच में मानिए दोस्तों, ये बेसिकली आप बोल सकते हो yamigautam का किरदार को हर वक्त जो है मुसीबत में जब रहता है तो वो आईना पकड़ता है, तो बेसिकली वो दिखाता है कि तुम कौन सा सही है और कौन सा सच है, किसके साथ तुमको जाना चाहिए। तो वो जो है ना वो चीज़ Pankaj Kapoor का कैरेक्टर करते हैं। बहुत ही वेल रिटन, वेल मतलब आप बोल सकते हो डिस्क्राइब कैरेक्टर है और बहुत ही जानदार परफॉर्मेंस उन्होंने डाली है। दो सीन की मैं बात करूंगा, एक जो होता है वो पॉलिटिशियन के सामने आके डायरेक्टली बात करता है, उसको थ्रेट देता है, और दूसरा जो है जब उसको थ्रेट मिलता है तो आ, उस समय वो जैसे रिएक्ट करता है। एक जॉगर्स पार्क के अंदर में ये सीन होता है। और देखिए क्यों मैं बोला कि बहुत शटल और नॉर्मल तरीके से इसको बनाया गया है। एक सत्तर अस्सी साल का उम्र का एक इंसान, उसको थ्रेट मिल रहा है और वो कैसे उसके ऊपर रिएक्ट कर रहा है, ये देखने लायक किस तरीके से उस सीन को डिज़ाइन किया गया है और कितना बढ़िया इसमें परफॉर्मेंस Pankaj Kapoor जी ने किया है। साथ में yamigautam का भी बात करना पड़ेगा। देखिए यहाँ पे उन्होंने उनका जो ग्लैम वाला लुक है, जो ग्लैम डेफिनेटली वो बहुत ही सुंदर है, लेकिन यहाँ पे वो ग्लैमरस रोल उनका नहीं है। यहाँ पे काफ़ी आप बोल सकते हो इंटरेस्टिंग कैरेक्टर है उनका और उन्होंने काफ़ी अच्छा तरीके से उसको परफॉर्म भी किया है। राहुल खन्ना स्पेशली मुझे बहुत ही इंप्रेस किए यहाँ पे पॉलिटिशियन का किरदार में। उनका किरदार में बहुत सारे शेड्स है, उसको उन्होंने बहुत अच्छा तरीके से दिखाया है। मैं इससे ज़्यादा नहीं कहूँगा क्योंकि इसके अंदर में ही एक्चुअल राज जो है वो छुपा हुआ है। तो दोस्तों दमदार परफॉर्मेंस, बहुत ही अच्छा स्टोरी टेलिंग, बहुत ही अच्छी कहानी और बहुत ही अच्छे सोशल मुद्दा जो है उसके ऊपर ये फिल्म जो है वो बनी है। मेरे हिसाब से काफ़ी वेल डायरेक्टेड भी है और साथ में शांतनु मोइत्रा का जो म्यूज़िक है, बैकग्राउंड स्कोर और एक आखिर का एक गाना पूरा एम्बियंस को बहुत अच्छा तरीके से सेट करती है। शायद उतना प्रचार, शायद उतना ज़्यादा बातें नहीं हो रही है इस फिल्म को लेके, लेकिन डेफिनेटली इस फिल्म को लेके बातें होने चाहिए क्योंकि ये फिल्म जो है बहुत ही वेल मेड फिल्म है। आपको दो घंटा कंप्लीट जो पैकेज है, कहीं भी ऐसा मौका नहीं आएगा कि आपको लगेगा अरे भाई ये क्या दिखा रहा है, क्या मतलब बोरिंग सा चल रहा है, टाइम पास नहीं हो रहा है, ऐसा नहीं होगा। आप पूरा एक इंटेंस दो घंटा इसके साथ आप बिताओगे और आखिर में आपको एक बहुत ही अच्छा एक सुकून के साथ ये फिल्म खत्म होगी, क्योंकि आपके पास वहाँ पे जो, जो इसका मैं इसका लास्ट तो नहीं बताऊंगा आपको, लेकिन अंत में जो मैसेज आपके पास जाएगा ना वो आज के जनरेशन के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। दोस्तों मेरे लिए एक कंप्लीट वॉच है, एक बहुत ही डेफिनेटली मस्ट वॉच कंटेंट है। आप इसको देखिए, देखने के बाद हमें कमेंट बॉक्स में बताइए कि आपको कैसा लगा ये पर्टिकुलर ओरिजिनल फिल्म। और इस वीडियो से कुछ भी अगर आपको अच्छा लगा है, किसी से भी आप अगर कुछ भी कोई भी चीज़ से अगर आप सहमत हुए हो तो वीडियो को लाइक शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं आपके साथ मेरा अगला कोई वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।